ChalChitra Abhiyaan की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं।
लेकिन अब की बार वोटिंग विपक्ष को जा सकता है हमारा फिलहाल भी।
दो हज़ार रुपये जो हमारे किसान सम्मान निधि मिला, पाँच सौ रुपये महीना मिला है। अब बताओ पाँच सौ रुपये महीना में किसका घर चल रहा?
हाँ जी।
और जो वे कह रहे हैं कि भाई हमने जो है वो गन्ने का पेमेंट कर दिया, तो गन्ने का पेमेंट तो पहले भी होता आ रहा, वो हम भीख थोड़ा मांग रहे हैं उनसे।
यार की थोड़ी सी वो कहते थे अगर भाई हमारे जयंत चौधरी अब कौन कहेगा, आवारा पशु से कौन बंडर छुटा होगा हमारा, ये तो सीधे जाली है।
प्रदीप चौधरी को आज तक हमने इस गांव में, इस गांव में क्या नज़दीक के गांव में भी आज तक कोई ये बता दो हमने देखा हो।
हम्म हम्म
देखो जी, हम थे नल के साथ, राष्ट्रीय लोकदल के साथ, लेकिन अगर वो बीजेपी में ना मिले तो, क्योंकि हम बीजेपी के देखो खिलाफ हैं।
जी। हम्म हम्म। CCA में आपका स्वागत है। हम अभी shamli ज़िले के बबीशा गांव में हैं। ये कैराना लोकसभा सीट में ये गांव पड़ता है और कल ही भारतीय जनता पार्टी बीजेपी ने अपने उत्तर प्रदेश के कई सारे उम्मीदवारों उम्मीदवारों के नाम घो, की घोषणा करी, जिनमें से कैराना सीट पर यहाँ जो हाल ही में सांसद हैं प्रदीप चौधरी, उन्हीं का ही टिकट फिर से रिपीट किया जा रहा है। आपको ये बता दें कि लगभग तीन हफ्ते पहले तक यहाँ पर गठबंधन राष्ट्रीय लोकदल और समाजवादी पार्टी का था और ये सीट ये सीट राष्ट्रीय लोकदल के खाते में आई थी, लेकिन अचानक किसी सिक्के के पलटने की आवाज़ आई और अब ये सीट भारतीय जनता पार्टी के खेमे में आ गई है। राष्ट्रीय लोकदल जो भाजपा के साथ चली गई है और लग ये रहा है कि अब ले देकर उनको सिर्फ दो सीटें मिलने वाली है। आइए, बबीशा गांव के ये कुछ किसान हैं, जाट किसान हैं, जो कहीं ना कहीं जाट किसान ही कहीं ना कहीं राष्ट्रीय लोकदल या लोकदल की रीढ़ की हड्डी हुआ करते थे। उनका क्या कहना है, खासकर कि कल जो ये सीट जो घोषणा हो गई है यहाँ के उम्मीदवार की और ये सीट भारतीय जनता पार्टी के खेमे में चली गई है, यहाँ बबीशा के जाट किसानों का इस पर क्या कहना है? जी साहब, आपसे शुरू करते हैं। नौजवान है, आपका नाम साहब?
जी विनेश जावला।
विनेश जी, चौबीस का चुनाव आने वाला है और ये सीट तो राष्ट्रीय लोकदल के खेमे में नहीं गई है, आप किसके साथ होने वाले हैं इस चुनाव में?
ये देखिए, सीट तो ये राष्ट्रीय लोकदल की थी और जीत भी यहाँ से पक्की थी।
जी। हम्म।
प्रदीप चौधरी को तो हम जानते ही नहीं कौन है, ठीक है ना, उन्हें टिकट नहीं होना था, ठीक है ना।
हम्म।
अब की बार वोटिंग विपक्ष को जा सकता है हमारा फिलहाल भी। जयंत जी चार सीट मिनिमम हम जीतते,
मतलब अगर गठबंधन में इंडिया में रहते तो।
अब जी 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 जी, और अब केवल दो सीटें मिली हमें, बिजनौर और बागपत, जबकि ये सीट हमारी थी, हम इसे कंफर्म था कि हम इसे जीतते।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अब की बार हमारे दोस्त मित्र है, गुज्जर समाज से है, उनसे भी हमारी बात हुई, तो वे भी खिलाफ बोल रहे हैं प्रदीप चौधरी के, ठीक है ना।
हम्म। हम्म।
वे भी यही है कि प्रदीप चौधरी को तो हम जानते नहीं कौन है।
अच्छा, तो आप मुझे ये बताइए, इंडिया गठबंधन के साथ पहले नेता आपके जयंत चौधरी जी थे, चौधरी जयंत सिंह, अब एनडीए की तरफ चले गए हैं। सात सीटों पर उन्होंने भी रीट्वीट करके बोला, ट्वीट डाला था समाजवादी पार्टी ने कि हम दोनों सात सीटों पर लड़ रहे हैं साथ, उन्होंने भी रीट्वीट करके कहा हाँ मैम इसके साथ हम लड़ने वाले। अब अचानक कुछ पलटी हुई है, आपका इसके बारे में क्या कहना है?
देखो जी, एक नारा लिखते हैं चुनाव वाले, चलो बूथ, लोकतंत्र को बनाओ मजबूत।
हम्म।
और हम भी नेता से ये कहना चाहेंगे, लोकतंत्र जब मजबूत होगा ये पार्टी एक दूसरे को मैं ना भागे, ठीक है ना। जहाँ थोड़ा सा पद मिला वहाँ भाग जाते हैं, ठीक है ना, इधर मिला इधर भाग जाते हैं, तो लोकतंत्र कहाँ रह गया?
हम्म। हम्म।
लोकतंत्र को तो ये
नहीं तो आप खुश हैं इस फैसले से या नहीं खुश हैं? क्योंकि आप बातों से तो नहीं लग रहे हैं, बट फिर भी।
जी नहीं, नहीं हम कुछ नहीं है।
जयंत सिंह कह रहे हैं कि भाई मैंने तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी में चौधरी चरण सिंह का अक्स देख लिया है।
इससे पहले कहाँ थे वे?
हम्म।
इससे पहले भी तो अक्स देख सके थे वे, 2014 में भी देख सके थे, तब नहीं देखा, अब कहाँ हो गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमारे चौधरी साहब थे जो प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह जी, उन वे तो हकदार थे इस चीज़ के।
हम्म।
ये ये थोड़ा बीजेपी ने दे दिया कि भाई इन्होंने आसान कर दिया।
हम्म। भारत रत्न की आप बात है।
जी जी, कोई और देता उन्हें तो, ठीक है ना, वे हकदार थे।
हम्म। हम्म। ठीक है जी साहब, आपका नाम?
राजीव।
राजीव जी, क्या किसान हैं आप?
जी।
आप काश्तकार हैं। आ, <clears throat> आपका क्या अभी ये चौबीस के चुनाव में किधर रुझान जा रहा है? क्योंकि यहाँ नलके का तो अब सिंबल रहा नहीं।
हम तो खिलाफ जाएंगे बीजेपी के।
आप बीजेपी के खिलाफ जाएंगे, लेकिन आपके लीडर तो वहाँ चले गए हैं भाजपा के साथ।
बड़े चले जाओ, ये हमारे हाथ नहीं लड़ रही है।
हाँ जी,
हमारे यहाँ की सीट तो भाजपा पे है।
अच्छा, आप नहीं साथ में जा रहे हैं। अगर नलके का मिल जाता यहाँ तब आप क्या करते?
फिर नड़के पे देते।
चाहे वो भाजपा के साथ भी होती, नलके के साथ रहते। लेकिन नलके को नहीं मिला, इस पर बहुत नाराज़ हैं लोग। नलके पर यहाँ पर सिंबल नहीं है, दो सीटों पर आ गए साथ से भाजपा के साथ जाकर। जी आपका नाम साहब? आपका नाम साहब?
सचिन कुमार।
सचिन जी, क्या करते हैं आप?
सर मैं किसान हूँ।
किसान हैं आप। सचिन, क्या लग रहा है चौबीस के चुनाव में आपके गांव में कहाँ जाएंगे लोग?
ज़्यादातर लोग हमारे गांव के जो मुझे लगा है कि वो बीजेपी के खिलाफ जा गए, क्योंकि यहाँ पर जो है जो चौधरी साहब ने जो करा, चौधरी साहब का जो यहाँ के जो वोटर था वो था चौधरी चरण सिंह की विचारधारा से जुड़ा हुआ, लेकिन वो जो है वो बीजेपी के खिलाफ है।
हम्म। जी।
जब से किसान आंदोलन हुआ तब से लोग जो है यहाँ की जो जनता है हमारे गांव की वो बीजेपी मतलब बीजेपी के काफ़ी सख्त खिलाफ है।
हाँ जी। हम्म।
तो अब मुझे लग रहा है कि ज़्यादातर लोग जो है वो बीजेपी के खिलाफ वोट करेंगे या वो नोटा का प्रयोग करेंगे।
तो यहाँ पर इकरा हसन भी खड़ी हैं, एक तरफ समाजवादी पार्टी से, दूसरी तरफ प्रदीप चौधरी जो अभी के हाल ही के सांसद हैं, उनको फिर से टिकट मिल गया है। तो आप लोग किसकी तरफ जाने की सोच रहे हैं? क्योंकि नलका इस बार जो नहीं है, क्या इस बात से, क्योंकि लगभग ये भी तय हो चुका था, अंदर राजनीतिक गलियारों में ये बात हो रही थी कि नलके से ही इकरा हसन को टिकट मिलने वाला है। अब जो ये सपा से खड़ी होनी है उससे कितना फर्क पड़ने वाला है?
उससे काफ़ी मतलब जो बीजेपी का मतलब जो RLD का जो वोट बैंक है उस पर काफ़ी फ़र्क पड़ेगा।
हाँ जी।
या तो क्यों अगर वो लड़के से होती तो जो हमारे बहुत सारे मतलब साथी है जो बिल्कुल लड़के पर वोट करते और इकरा हसन को जीत पक्की होती और यहाँ से जो है राष्ट्रीय लोकदल की जीत पक्की थी, ठीक है, इसमें कोई बात नहीं थी, ठीक है।
हाँ जी।
लेकिन जैसे जो है वो बीजेपी के साथ में गई है तो ऐसा नहीं है कि मतलब इसे इकरा हसन को भी थोड़ा सा मतलब ऐसा नहीं है कि इकरा हसन को बहुत ज़्यादा धक्का लगेगा, ठीक है, उसको भी मजबूती की स्थिति में आवेगी और एक अच्छी फाइट मिलेगी।
हम्म।
दूसरी बात है जो यहाँ का जो टिकट हुआ, जो प्रदीप चौधरी का टिकट हुआ, हकीकत में आप कहीं से आप पूरे इलाके में, पूरे कैराना कैराना लोकसभा में आप जाइए, ठीक है, वहाँ पर कोई के यही नहीं बता सकता कि हमने प्रदीप चौधरी यहाँ पर देखा। उसने वो भी यहाँ उसे उसका नाम जाना है बस कि वो, लेकिन आज तक किसी गांव में, किसी शहर में, कस्बे में आज तक वो नहीं देखा गया।
पाँच साल से आपके सांसद हैं, क्यों नहीं आपने आज तक देखा उनको?
वो हमें कहीं भी किसी भी हमें हमें देखा ही नहीं कहीं भी वो, हमने उसका होर्डिंग तक नहीं देखे। अभी जो है दो चार महीने से ही तो उसके होर्डिंग में दिखाई दिए, हाँ भाई shamli में दिखाई दिए, जैसे हमें kandhla में दिखाई दिए, लेकिन उसके होर्डिंग में हमें दिखाई नहीं दिए, वो आदमी तो कब दिखाई देगा।
अच्छा, एक चीज़ बताइए, आप भाजपा से नाराज़ लग रहे हैं, चौधरी जयंत सिंह कह रहे हैं कि भाई मैंने तो चौधरी चरण सिंह का अक्स देख लिया मोदी जी में। मोदी जी ने कहा था कि भाई मैं तो दो, यहाँ पर आप किसान हैं, किसान परिवार से हैं, मोदी जी ने कहा था कि भाई मैं तो किसान की आय दुगनी करूँगा। प्रधानमंत्री उनकी एक स्कीम है जिसके तहत किसानों को महीने के पाँच सौ रुपये मिलते हैं, और साथ में उन्होंने ये भी कहा कि भाई अभी मुजफ्फरनगर में रैली हुई लगभग ढाई तीन हफ्ते पहले योगी जी की, उन्होंने कहा था कि अब तो दस दिन में गन्ना भुगतान हो जाता है। आप लोग खुश नहीं हैं?
नहीं कुछ कहाँ है जी, दो हज़ार रुपये जो हमें किसान सम्मान निधि मिला, पाँच सौ रुपये महीना मिला है। अब बताओ पाँच सौ रुपये महीना में किसका घर चल रहा।
हाँ जी।
और जो वे कह रहे हैं कि भाई हमने जो है वो गन्ने का पेमेंट कर दिया, तो गन्ने का पेमेंट तो पहले भी होता है रहा, वो हम भीख थोड़ा मांग रहे हैं उनसे, अगला बार उनसे उनसे भीख मांग रहे हैं, वो उन्होंने हमारे पे एहसान कर दिया।
हाँ। वो तो कह रहे थे कि भाई गन्ने का पेमेंट पहले बहुत देर तक रुका रहता था, वैसे तो मुझे पता। हाँ हाँ जी, अभी रुक रहा।
हाँ जी, अब भी रुक रहा वो तो।
हाँ ये रहा बजाज की जितनी फैक्ट्री है सारी का पंद्रह पंद्रह दिन का पेमेंट हुआ अब गन्ना जा लिया पूरे सीजन का।
मैं मैं हाँ मैं अपने बताऊँ जी, हमने जो नवंबर के महीने के अंडे के रखे जी, ठीक है, और आज तक उसका पेमेंट नहीं आया।
अच्छा, अभी तक। हम्म।
अब बताओ हमने, और हमने दो रुपये किसी बैठा रखे जी।
तो योगी जी के झूठ कह रहे हैं जब कह रहे हैं दस दिन में मिलता है।
झूठ बोल रहे जी, आगे सच्चाई देखो जी, जितने भी ब, ब, इसके जो बजाज मिल के जो जितने भी शुगर मिल है, आप बसाना देख लो, आप जो है थाना भवन देख लो, जितने भी इसके किरौनी देख लो, shamli वाला देख लो, shamli वाला तो बल्कि दिया ही नहीं पिछला।
बहुत लंबा इनकी हड़ताल भी हुई है किसानों की वहां पर मंदिर।
हाँ जी, हड़ताल तो अभी तक नहीं दिया जी। तो ये बिल्कुल सरासर सफ़ेद झूठ बोल रहे हैं योगी जी।
जी, आपका नाम साहब?
बिल्लू है जी।
बिल्लू जी, क्या करते हैं आप?
खेती करें जी।
काश्तकार हैं आप।
हाँ जी।
ये मैं पकड़ लेता, कोई नहीं।
अच्छा जी।
आप, मैं बिल्लू जी मेरे को ये बताइए, अभी आपके तो नेताजी चौधरी चरण सिंह जी तो उधर भाजपा में गए, अभी इस आंदोलन, इसके चुनाव में क्या सोच रहे हैं आप?
हाँ जी। चुनाव में तो हम भाजपा को ही देंगे जी जिंगे हमारा नेता जाएगा नुंगे ही जाएंगे।
आप भाजपा के साथ ही जाएंगे,
हाँ जहाँ वो जाएगा मैं ही जाएंगे जी।
ठीक है। बाकी लोग कह रहे हैं कि
पर हमें तो बिजारू तो छुटकारा चाहिए। ये बिजार भी तो फसल का नाश कर दिया रातू दिनों पहरे देने पड़ गए हमें।
मैं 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 दर्शकों को बता दूं, बिजार का मतलब है आवारा पशु, यहाँ पर बिजार कहते हैं खड़ी बोली में।
और जब से यहाँ पर बहुत सख्ती हो गई है उनकी कटाई पर, तो यहाँ खेतों में किसान बहुत परेशान है क्योंकि आवारा पशु दिन रात इनके खेतों में रहते हैं, उनकी फसलें बर्बाद कर रहे हैं। तो जी आप बिजारों से परेशान, आप किसान आंदोलन इतना बड़ा हुआ लेकिन वोट आपकी फिर भी फूल पे जानी,
हाँ जी। हाँ हाँ जी फूल पर जागी जी माने तो जा लिया।
आपका नेता चला गया उधर तो तो क्या करेंगे नेता आपके वहाँ से अब फूल उनके साथ चले गए भाजपा में।
हाँ जी।
आप खुश हैं वैसे उनके जाने से?
हाँ जी।
खुश हैं, ठीक है।
हाँ जी।
तो बिजारों का क्या करेंगे लेकिन फिर आप?
बिजारू का करो कुछ समाधान में।
जिब तू खुश है फिर बिजार भी जेल,
हैं?
बिजार भी झेलेंगे।
जिब तू खुश है फिर बिजार भी जेल।
भाई बीजेपी बिजार आई किसकी वजह से? खेत में गई किसकी वजह से भाई? सवाल तो यही है।
भाई जब खुश है बिजार भी जेल, फिर
वो झेलेंगे जी वे कहेंगे बिजार भी झेलेंगे पर कुछ तय
हम ये नहीं कह रहे कि
फ्री राशन ज़्यादा ही मिलता दिखे मजा लगे।
तो होनी चाहिए
यही तो हम कह रहे हैं। भाई आप वोट तो दे रहे बीजेपी को है, और ये बिजार आई किसकी वजह से?
वही तो
बीजेपी की वजह से। और बीजेपी को वोट दे रहे हो और बीजेपी की अब जो पॉलिसी के खिलाफ जा रहे हो, ये तो गलत कंट्रडिक्शन है।
बीजेपी वोट, बीजेपी वोट ले कहाँ रही? बीजेपी तो वोट खरीद रही, फिर फ्री राशन दे के जिसके परिवार में चार चार नौकरी साढ़े राशन की लाइन में सबसे पहले जाकर लगे
अजी कल ही तो डेटा आया।
जो बिजार की थोड़ी सी वो कहते थे अग भाई मारे जयंत चौधरी, अब कौन कहेगा आवारा पशु से कौन बंडर छुटा होगा हमारा,
फ्री राशन दे रहे। अरे किसान को इस लायक बनाना की जरूरत ही ना पड़े।
वे ही तो
किसान को इस लायक बनाओ
वे तो सीधे जा लिए,
बताएँगे तो
जरूरत ही ना पड़े।
अब तो कोई रहने कहने वाला रहा नहीं।
जी वे कुछ हो जाएँगे जी भी तो बात करेंगे मैं बिजारू के बारे में।
भाई साहब पचास किलो का कट्टा हुआ था यूरिया का, कीमत वकी वही है कट्टे की, पैंतालीस किलो का कर दिया, अब पैंतालीस किलो को भी चालीस किलो का कर रहे, कीमत वकी वही है।
हम्म।
कह रहे महंगाई घटा रहे हम, क्या महंगाई घटा रहे
अरे कल कल गवर्नमेंट का ऑफिशियल डेटा आया कि एक्सट्रीम पॉवर्टी को खत्म कर चुके हैं हम।
बताओ, कोई कहने वाला हो
कहाँ कौन सा क्यों जरूरत है कि एक्सट्रीम पॉवर्टी खत्म कर दी?
तो फिर मुफ्त राशन की क्यों ज़रूरत है अगर मैं ठीक है,
कह रहे देश में भुखमरी नहीं है, फिर इतना राशन कहाँ जा रहा है?
चलो जी, बिजारों से परेशान है साथी, लेकिन भाजपा फिर भी बहुत पसंद है, कोई नहीं।
तो बिजार तो झेलने पड़ेंगे भाई।
हाँ।
हाँ बिजार तो झेलने पड़ेंगे, बिजार
अरे बिजार जी सरकार में हो जाएँगे हम फिर तो करेंगे कुछ है।
बीजेपी को जब आपने वोट दे रखी है तो सरकार में तो है
दे रखी जेल फिर
हाँ
आप।
अरे जब हमारे वाला बीजेपी में जा लिया, बिजार भी मारे ही हो गए वे, हम तो उन्हें खुआवे गए, अब
जी मैं वाले
सही बात है।
अब क्या दिक्कत रहेगी, अब तो हम कह ही नहीं सकते कुछ।
वे जी भी तो बिजारू के बारे में
है?
हमारे वाला रहे कहाँ का, दूसरे का चलेगा है भाई,
कहेंगे जी जा लेंगे मैं।
इनका मानना है कि चौधरी साहब उधर चले गए, अब वो बिजारों की बात वहां
दूसरे का चलेगा, हमारा रहेगा।
हाँ वे वे ठावेंगे सरकार में बात ठावेंगे हमारी बिजारू के छुटकारे की।
सरकार में उठाएंगे। तो मतलब जब तक राष्ट्रीय लोकदल भाजपा के साथ नहीं जाती है तब तक भाजपा को बिजार नहीं नजर आते।
नहीं आते जी।
अच्छा ठीक है, ठीक है, ठीक है, चलिए जी साहब, आपका नाम?
सही बात है। नहीं एक बात।
सावंत कुमार।
सावंत जी, क्या करते हैं आप?
मैं प्राइवेट टीचिंग करता हूँ जी।
टीचिंग करते हैं, बबीशा गांव से ही हैं।
जी भविष्य गाँव से।
जी सावंत जी, एक चीज़ बताइए, अभी आप जानते हैं कि कुछ हफ्तों पहले तक तो इंडिया गठबंधन के साथ थे जयंत जी, फिर कुछ तो मन बदला, कुछ तो हृदय परिवर्तन हुआ, कुछ तो किसी का चौधरी चरण सिंह का अक्स भी उनको नज़र आ गया मोदी जी में।
जी जी।
आप लोग कहाँ हैं इस चुनाव में अब, क्योंकि यहाँ की सीट तो घोषित हो चुकी है, ये तो भाजपा को मिली है, रालोद के खेमे में तो आई नहीं है।
अगर इससे सिंबल मिल जाता नलके का जी तो फिर तो हंड्रेड वन परसेंट वहीं पे जाना था।
हाँ जी। चाहे भाजपा के साथ।
हाँ जी हाँ जी नो प्रॉब्लम क्योंकि जहाँ मुखिया जहाँ वहीं जो है जाना चाहिए।
हाँ जी हाँ जी।
जब हमने बन बना लिया कि हम तो मुखिया के साथ है तो फिर हमें जो है वहाँ पर जाना चाहिए।
जाना। ठीक है। ठीक है।
लेकिन अब इन्होंने जब कहने के बावजूद जब उनका ये गढ़ है तीन चार पाँच छः सीट तो उनका जो है अच्छी मानी जाए यही उनके साथ धोखा कर रहे तो आगे जाके क्या उम्मीद करे कि वे भाजपा वाले इनके साथ धोखा नहीं करने के?
आप वोट कहाँ देंगे फिर, अगर मैं आपसे पूछ सकता हूँ? आप
मैं उम्मीद है कि नोटा।
नोटा देने वाले हैं। अच्छा, तो मतलब प्रदीप को नहीं देना है और ना इकरा को देना है।
प्रदीप को जानते ही नहीं।
अच्छा, प्रदीप को जानते ही नहीं।
हाँ जी।
और इकरा, समाजवादी पार्टी से इकरा हसन खड़ी है।
नहीं अब देने का उनका कोई औचित्य ही ना हमारा।
अच्छा,
जी चौधरी साहब जब इधर ही नहीं तो हम उन्हें देंगे ही नहीं भले हमें जो है नोटा पे जमाना हो। चौधरी साहब ने भी कुछ सोच समझ के ही पार्टी चेंज की होगी तो इसलिए हमें इकरा के साथ जाना ही नहीं अब बिल्कुल भी।
तो मतलब या तो नलका या नोटा, नलका या नोटा, बीच का कोई रास्ता नहीं है आपके लिए।
बिल्कुल बिल्कुल। नो नो नो।
ठीक है। एक बात कही थी चौधरी साहब ने 22 के चुनाव में, वो बात काफ़ी लोगों के अभी वो ठनठना रही है लोगों के कानों में कि मैं चवन्नी नहीं हूँ जो पलट जाऊंगा, लेकिन वही बात अब सबको याद आ रही है, उस पर आपका क्या कहना है?
जी जी जी। जी बातें तो याद करने के लिए ही बनाई जा कि चवन्नी उन्होंने कहा था सिचुएशन उस टाइम की कुछ और थी इस टाइम की सिचुएशन कुछ और है क्या पता उन्होंने जो है किस वजह से किस मजबूरी से अपना जो है इधर से उठा कर अपने आप को उधर रख लिया।
हाँ जी, उधर रख लिया तो पलट तो गई चवन्नी लेकिन।
तो वो हाँ पलट तो गई लेकिन एक बात बताओ क्या उनमें दिमाग नहीं है?
हाँ
वो पढ़े लिखे नहीं है? अरे विदेश से पढ़ के आ रहे उन्होंने भी तो कुछ सोच समझ के फैसला लिया होगा।
अच्छा, चलिए एक चीज़ बताइए, चौधरी साहब पिछले कुछ सालों में जो पुरजोर तरीके से जिन आंदोलनों में जुड़े रहे, हाथरस गए, वहाँ डंडे भी पड़े उनके, ठीक है, उसके बाद वो किसान आंदोलन के साथ पुरजोर तरीके से खड़े रहे।
जी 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 जी। जी।
तीन कानून वापस हुए, लेकिन एमएसपी की मांग अभी भी चल रही है। आपके यहाँ स्टेट एडवाइस प्राइस मिलती है गन्ने की, लेकिन उसके भी दाम कोई ख़ास तो बढ़े नहीं है पिछले पाँच सालों में, है ना।
हाँ जी हाँ
साथ में अगर हम जाएं, अभी पंजाब में और किसान फिर से वो बॉर्डर पर खड़े हुए हैं, उनके साथ टीयर गैस हो रही है, ये सब हो रहा है।
जी जी
अग्निवीर पर चौधरी साहब ने बड़ी बड़ी पंचायतें करी अग्निवीर के खिलाफ, ठीक है।
जी जी जी
जब पहलवानों, महिला पहलवानों का आंदोलन हुआ, उस पर भी चौधरी साहब बड़े पुरजोर तरीके से बोले। तो अब चौधरी साहब उधर गए तो आदमी उम्मीद करेगा, उनका समर्थक, जैसे आप समर्थक हैं, यहाँ कई सारे लोग इनके समर्थक रहे हैं, आदमी उम्मीद करेगा कि चलिए हमारी तीन चार मांगे को लेकर तो कम से कम गए होते कि उन मांगों को मान लिया इसलिए हम उधर जा रहे हैं।
जी जी जी।
मांगे तो कोई मान ही नहीं गई उनकी।
क्या पता अब हम और आप ही कह रहे हैं कि मांगे जो है मानी नहीं गई है कि संधि किस विषय पे हुई है उनकी जो है क्या मांगे है ये अंदर की बात है कि कुछ ना कुछ जो है मिल जाए।
हाँ जी, क्योंकि आप अच्छा, क्योंकि बुरा लगता है किसान आंदोलन में, मैं मैं इसलिए पूछ रहा हूँ, किसान आंदोलन में एक गाड़ी थी जो लखीमपुर खेड़ी में चार किसानों को रौंदते हुए चली गई, जिसकी वो गाड़ी थी, कल उसका भी टिकट घोषित हो गया।
वो भी इसलिए गए। हाँ बुरा तो लगता है। जी जी जी। जी।
कैसा लग रहा है आपको कि टेनी को फिर से वहां टिकट मिल गया?
हाँ नहीं वो तो बिल्कुल जो है गलत लग रहा है बट ये पॉलिटिक्स है।
हम्म
हाँ जी, ये राजनीति है।
ठीक।
जहाँ तक हम जितने भी यहाँ पर लोग बाग खड़े हैं, हम सिर्फ जो है यहाँ तक ही सोचे हैं कि यहाँ पे गन्ना हो गया, ये हो गया, जो अंदर की बात है सारी वहाँ तक हम पहुँच नहीं पाते बिल्कुल भी, और पहुँच पाने के भी नहीं बिल्कुल भी जो है, ये उनकी अंदर की बात है।
हम्म। पहुंच नहीं पा रहे, ठीक है।
लेकिन हाँ, जहाँ हमारे जो है नेता गए हैं, मान लिया जयंत जी, कुछ ना कुछ सोच के तो गए होंगे, दिमाग का उपयोग तो उन्होंने भी किया होगा, ऐसी बात नहीं है कि ये पागल हैं, बट फिर भी जो हुआ।
दिल को बहलाने के लिए ख्याल है ये, ये? <laughs> पूछ रहा हूँ मैं।
नहीं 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 नहीं, ये दिल को बहलाने के लिए ख्याल नहीं है, सच्चाई तो माननी पड़ेगी।
हाँ जी। हाँ जी। ठीक ठीक, चलिए।
हाँ जी, दिल, हाँ हम अपने मन को नहीं बहलाते जी बिल्कुल भी, बिल्कुल।
तो आप कह रहे हो या तो नलका या नोटा, बीच का रास्ता नहीं। साहब आपसे अगर आप बात, आपका नाम साहब?
ओमपाल सिंह।
ओमपाल जी क्या करते हैं?
किसान है जी।
काश्तकार हैं आप। ओमपाल जी, कैसा ये जो सीट तो आप लोग को मिली नहीं, ये चौधरी साहब का फैसला कैसा लगा, इस चुनाव में क्या करने वाले हैं?
बस जी यहाँ तो सबसे बड़ी बात यह है निशान की।
हाँ जी।
है जी, नल का निशान तो होता है जी, चाहे बीजेपी में जाते चाहे किसी पार्टी में जाते चौधरी साहब हैं तो उनके साथ जाते हैं।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। हम्म।
हैं जी। अब ये बीजेपी को ने टिकट दे दिया प्रदीप चौधरी को।
हम्म।
प्रदीप चौधरी को आज तक हमने इस गांव में, इस गांव में क्या नज़दीक के गांव में भी आज तक कोई ये बता दो हमने देखा हो।
हम्म। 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 अच्छा, चौधरी साहब ने जो कहा था कि मैं पलटूंगा नहीं, मैं चवन्नी नहीं हूँ,
बस जी तो क्या कह सके जी, वो तो उस टाइम की बात थी। हाँ जी, लेकिन ये ठीक नहीं रहा बस।
आप ये बताइए, आप लोग चौधरी साहब के साथ, उनके परिवार के साथ तीन पीढ़ियों से रहे हैं, बहुत आप लोग का दिल का लगाव है, इस फैसले से आपको आज क्या लग रहा है?
देखो जी ये तो हाँ नहीं देखो लिया तो थोड़ा सा गलत ही है।
दुख हो रहा है या? हम्म।
है जी, तो साहब ने पता नहीं किस किस तरीके से आज घर की पार्टी।
ये तो आने वाला टाइम ही बताएगा जी।
हाँ हाँ।
सही जो आप जो तस्वीर निकल के आएगी, जो आगे जो है पिक्चर है, वो चलने के बाद ही क्लियर होगी। अब पिक्चर का ट्रेलर देख लिया, उससे जो है पूरी फिल्म का नहीं अवलोकन कर सकती कि फिल्म जो है कैसी रहने वाली है।
आपने अपना नाम क्या बताया था?
सावंत कुमार
सावंत जी, आपकी सकारात्मकता देखकर मुझे बहुत खुशी हो रही है। मैं भी उम्मीद कर रहा हूँ कि हम सब ऐसे, आप लोग ऐसे निराश ना हो।
जी। हाँ, निराश होने की जरूरत नहीं है जी।
नहीं, ठीक है। और साहब किससे बात हो सकती है? आइए आइए।
आ जाओ, आ जाओ, कोई बात नहीं, अरे मेरे पे क्या बात करो, बैठे रहो, कोई बात नहीं, जरूरत नहीं, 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 आपकी बात ठीक है।
हाँ जी, मैं आ जाता हूँ, चलिए आप बैठे रहिए, बुग्गी पर बैठे। हाँ जी, किसान को बुग्गी से नहीं उठाऊंगा मैं। हाँ, आपका नाम साहब?
मेरा नाम संजीव कुमार।
संजीव जी, क्या किसान ही हैं?
जी जी जी।
जी, बबीशा के। ठीक है साहब, बताइए, आपने सवाल तो सुन ही लिए हैं जो लोगों से बात हो रही है, आपका क्या कहना है इस पर?
किस बारे में ये बताओ, एक पॉइंट पाओ।
बस अब 24 का चुनाव हो रहा है, यहाँ की सीट राष्ट्रीय लोकदल को मिली नहीं, भाजपा को मिली, आप कहाँ जाने की सोच रहे हैं?
देखो जी, हम थे नल के साथ, राष्ट्रीय लोकदल के साथ, लेकिन अगर वो बीजेपी में ना मिले तो, क्योंकि हम बीजेपी के देखो खिलाफ हैं।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
अब खिलाफ क्यों है वो आपको भी पता, सबको पता, क्योंकि हरा चश्मा लगा रखा है बीजेपी ने, हरा हरा दिखाई दे रहा है, बाकी हरा कुछ है नहीं, वो आप भी समझ रहे हैं, हम भी समझे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो देखो मुश्किल सा ही है अब तो इसके साथ रहना।
तो क्या सोच रहे हैं? नल तो है नहीं, दो बड़ी पार्टियां यहाँ पर लड़ रही हैं, फूल है और आप कह रहे हैं फूल के खिलाफ है, दूसरी तरफ साइकिल है, क्या सोच रहे हैं?
साइकिल पर भी दे देंगे, बिल्कुल देंगे, लेकिन इसे नहीं देने के।
इकरा हसन को देंगे आप क्या?
प्रदीप को नहीं देंगे।
नहीं नहीं।
ऐसा क्या हुआ? इकरा क्यों पसंद आ रही है और प्रदीप क्यों ना पसंद आ रहा है?
प्रदीप से कोई व्यक्ति का दुश्मनी किसी से नहीं, बीजेपी से भी कोई दुश्मनी नहीं है, बीजेपी की भी ठीक है नीति कुछ, लेकिन जो नीति का जो क्रियान्वयन है वो बढ़िया नहीं है इनका।
हम्म।
किसान तो आज पिस गया बिल्कुल, ये सिर्फ कागजों पर चल रही है, बाकी और कुछ नहीं।
हाँ। हम्म। तो आपको लग रहा है भाजपा किसानों की बात नहीं कर रही?
नहीं सुनती।
नहीं सुन।
आंदोलन हुआ, देखो मोदी जी आए क्या वहाँ पे, इतने किसान मरे पिछली बार, आए कभी एक बार भी?
हाँ। हाँ जी। एक बार भी नहीं आए।
ऐसा कोई प्रधानमंत्री है जिसने कोई कमेंट ना करे उसके बारे में?
हम्म।
किसान मरे क्या बोला? बोला मेरे लिए थोड़ा मर रहे ये कहा था।
हम्म। हम्म।
एक प्रधानमंत्री जो पूरे देश का प्रतिनिधित्व करता हो, उस आदमी की भाषा होनी चाहिए।
सतपाल मलिक जी ने बताया कि उन्होंने ऐसा कहा था।
जी जी जी, उसकी ऐसी भाषा होनी चाहिए क्या बताओ आप मुझे?
जी।
भाषा गलत थी उनकी। अब देखो किसान तो अन्नदाता है, अगर इस पर नहीं चलोगे तो फिर क्या करोगे?
तेरह महीने का किसान आंदोलन हुआ था।
जी
उस किसान आंदोलन में साढ़े सात सौ लोग शहीद भी हुए।
जी जी बिल्कुल हुए।
आ, मैं तो शहादत ही बोलूँगा उसको, है ना।
जी जी साथ ही है वो।
और अभी भी किसान शंभू बॉर्डर पर बैठे हैं।
जी
लेकिन एक चीज़ देखी है कि इस बार जब भारतीय किसान यूनियन ने कॉल दी थी बड़े बड़े ट्रैक्टर मार्च की, वो दम नहीं नजर आया जो पिछले आंदोलन में नजर आया था।
जी जी
ऐसा क्यों है?
हाँ, ऐसा उसके भी कारण है।
हाँ जी।
देखो जो अगर पिछली बार कुछ थोड़ी बहुत मांग पूरी हो जाती तो एक तो किसान जब चलता थोड़ा बहुत, तो दूसरा कुछ काम का टाइम है।
हाँ जी। हाँ जी।
अब जो काम की वजह से किसान को फुर्सत नहीं, उस टाइम जो आंदोलन था उस टाइम काम का टाइम नहीं था।
गन्ने बो रहे अभी, कटाई का समय आ गया।
जी जी, अब गन्ने की कटाई वटाई का टाइम है, अगर इससे फुर्सत होती किसान वहाँ तब भी इतना ही पहुँचेगा, अब भी इतना ही पहुँचेगा।
हाँ ठीक।
किसान जो है काम में उलझा हुआ है अभी।
आप साहब, आपका नाम?
जी, मेरा नाम रवि जावला।
रवि भाई, बताइए ज़रा क्या चल रहा है आपके गांव में? यहाँ तो
आपने अभी एक सवाल किया कि जो है पिछली बार किसान जो है ज़्यादा की मतलब ज़्यादा एटीट्यूड एटीट्यूड के साथ गए थे, अब की बार वो जो पावर है, जो बैक बैकअप है वो नहीं है।
आंदोलन में। हाँ
जहाँ तक इसको अगर मैं डेटा से किसी से लिंक करूँ, अभी एक कोई कंपनी है, फॉरेन कंपनी है, उसने डेटा निकाला है पूरे वर्ल्ड का।
जी जी जी।
उसने कहा है कि कि डेमोक्रेसी जो है, मतलब जो लोकतंत्र है वो कहाँ कितना चल रहा है, उसमें डेटा में बोला उन्होंने कि अमेरिका के 59% लोग जो डेमोक्रेसी से खुश नहीं है। It means democracy का मतलब है रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी, जैसे कि हमारे यहाँ है, हमारे जो जाते हैं, अगर मैं उससे लिंक करता हूँ तो डेमोक्रेसी का मतलब क्या होता है, सबकी पूछ करते रहना।
बिल्कुल
यही पिछली बार का जो किसान आंदोलन था उसमें ये बात कही गई कि हम जो एक कमेटी बनाएंगे, रिप्रेजेंटेटिव देंगे आपका। उस रिप्रेजेंटेटिव को पिछली बार का जो आंदोलन था उसमें रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी दी गई कि भाई कमेटी बनाएंगे और कमेटी डिसीजन लेगी। उस कमेटी में मेंबर कौन थे, ठीक है ना, एक तो उसके ऊपर लड़ाई है उनकी, ठीक, और उसके बाद भी कोई रिजल्ट नहीं आया है, ठीक है ना। तो कहने का मेरा मतलब ये है कि जिस तरीके से पिछली बार किसान आंदोलन उन्होंने देखा कि कमेटी बन के कुछ नहीं हो रहा है, इसीलिए अब वे चाहते हैं कि कमेटी का कोई नाम ही ना आए। हालांकि नंबर ऑफ स्ट्रेंथ कम है किसानों का, ठीक है, नहीं है, लेकिन आप ये नहीं कह सकते हैं कि उनके पीछे की मेंटल पावर जो है वो कमजोर है।
ठीक है। आप कह रहे हैं कि मतलब आंदोलन के साथ जुड़े हुए हैं अभी भी, लेकिन चाहे सड़कों पर अभी उस तरीके से नहीं आए, लेकिन जुड़ाव अभी भी है।
हाँ, जुड़ाव अभी भी है, उसमें अभी भी चेंज नहीं हुआ है।
जुड़ाव अभी भी है, वो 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 मानसिकता अभी भी वही है।
हम्म हम्म।
ठीक है।
क्योंकि जुड़ाव अभी भी है किसान आंदोलन के साथ और उस किसान आंदोलन में बहुत लोगों की जो हमने देखा कि पश्चिम यूपी में मुजफ्फरनगर और shamli ज़िले में जब विधायक विधान चाहे बीजेपी पूरे यूपी में अच्छे से जीत गई, लेकिन यहाँ shamli और लोक मुजफ्फरनगर में लगभग साफ हो गई थी भाजपा किसान आंदोलन के बाद।
हम्म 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 हम्म।
उसका असर क्या इस चुनाव में भी होने वाला है?
हाँ बिल्कुल होगा।
क्योंकि यहाँ तो राष्ट्रीय लोकदल को अब टिकट मिला नहीं, वो तो भाजपा के साथ ही चली गई जिसकी सारी निंदा कर रहे थे।
जिसकी जहाँ तक इसका मैं देख पा रहा हूँ कि जो किसान का जो वोट वोट बैंक है मतलब मेनली हमारा जो इलाका है पश्चिम उत्तर प्रदेश यहाँ है जी जाट जाट बहुल्य इलाका है।
हाँ जी।
यहाँ पे जो की बार वोटिंग होगा वो जाट की जो वोट परसेंट है वो कम हो जाएगा। क्योंकि इसमें जाट को अगर हम तीन कैटेगरी में डिवाइड करते हैं एक तो वो जाट हो गया जो कि डायरेक्टली किसान है जिसके पास फैमिली की रिस्पॉन्सिबिलिटी है।
हाँ जी।
एक वो जो उनसे जो बुजुर्ग है मतलब हमारे जो बाबा हैं वे जो घर की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है कमाने की उससे अलग हो चुके हैं। एक हाँ रिटायर हो गए।
थोड़े रिटायर हो गए हैं, थोड़ा आराम जी।
एक वो जो न्यू जनरेशन है जो कि जिसके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है तो तीन टाइप के हमारे पास आदमी आते हैं विदाउट रिस्पॉन्सिबिलिटी जो बच्चे हैं ठीक है ना? लेकिन अट्ठारह साल पूरे हो चुके हैं।
एक बुजुर्ग, एक जो अठारह साल के बिल्कुल नौजवान और एक जिनको अभी परिवार संभालना है।
एक जो हाँ बिल्कुल जो 18 से 28 के बीच के हैं ठीक?
ये हाँ जी। जी।
उनकी अगर बात करूँ वो जाएँगे बीजेपी के साथ मोस्ट ऑफ़ द पीपल क्योंकि उनके क्योंकि वो जो उस जनरेशन है वो जेन जी जनरेशन है और वो जो है मीडिया और सोशल मीडिया के अकॉर्डिंग वो वर्कआउट करती है।
ठीक है। ठीक है।
सेकंड की बात कर लेते हैं जिनके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो जो है जो असल में मेहनत करके खा रहा है ठीक?
हाँ।
वो जाएगा बीजेपी के अगेंस्ट ठीक?
अच्छा, वो महंगाई और बाकी मुद्दे।
महंगाई की चीज़ों को देख करके अगर वो इंटेलेक्चुअल है अगर उसके अंदर ये इतनी सोचने की कॉमन बुद्धि है ठीक?
ठीक है।
अगर मैं बात करूँ जो बुजुर्ग हैं बुजुर्ग वे उनको कहीं भी रख लो जो हमारे इलाके के बुजुर्ग हैं कम से कम उनको कहीं भी रख लो RLD चाहे कहीं चली जाओ बीजेपी के साथ छोड़ करके वो सीपीआई के साथ चली जाओ कोई दिक्कत नहीं है वो जाएँगे ही उसके साथ वो RLD को नहीं छोड़ने वाले हैं नहीं छोड़ने वाले हाँ वो है और वो वो लगाव जो है वो जयंत चौधरी के साथ है ही नहीं वो तो जी चौधरी चरण सिंह का है उन्हीं की ही और उन्हीं को ही आज तक भी जो ये हमारे जो जयंत चौधरी वो उन्हीं उसी को खा रहे हैं उनको अपना कुछ करना ही नहीं है ना।
हम्म। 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 मतलब वो अपने RLD को नहीं छोड़ेंगे, उनका एक वो दिली लगाव आज भी है। वो चौधरी चरण सिंह के साथ। अभी हम बबीशा गांव में थे, कैराना लोकसभा सीट में पड़ता है गांव। जाट किसान है यहाँ बहुत सारे ऐसे जो उस तेरह महीने लंबे आंदोलन में भी उन्होंने अपना समय दिया, अपनी तरफ से वहाँ आहुति दी, अपने साथियों को वहाँ कुर्बान, अपने साथियों को वहाँ शहादत अपने देते हुए भी देखा। किसी ने कहा था कि लोकतंत्र का मतलब सिर्फ वोट डालना ही नहीं, लेकिन सरकार की गलत नीतियों के खिलाफ बोलना भी लोकतंत्र में सिर्फ हमारा अधिकार ही नहीं बल्कि हमारी जिम्मेदारी है एक आम नागरिक की। और ऐसी नीतियों के खिलाफ जिन लोगों ने इतना बड़ा संघर्ष किया और उनका जो राजनीतिक नेतृत्व करने वाले थे, कहीं ना कहीं वही पलट गए आखिरी मिनट पर और उन्हीं के साथ चले गए जिसके खिलाफ यहाँ पूरा संघर्ष था।
उसके चलते लोगों में आज बहुत नाराज़गी है। उसके चलते यहाँ लोगों में आपने सुना, ये वो लोग हैं जो उस आंदोलन में, उस ऐतिहासिक आंदोलन का एक बहुत अहम हिस्सा रहे थे और आज उनका ये कहना है कि या तो हम नोटा को दे देंगे या सपा को दे देंगे, लेकिन जिन्होंने, जिनके खिलाफ हमारा इतना लंबा संघर्ष रहा है, उधर तो हमारे वोट ज़रूर बिल्कुल नहीं जाने चाहिए। अपने नेता से एक एक नौजवान जो पहली बार वोट देने जा रहे हैं, इस स्तर पर हताश है कि उनको समझ नहीं आ रहा, कह रहे हैं शायद वोट ना ही दें, क्योंकि पहली बार ही वोट करने जब जा रहे थे तो इन्हीं के नेतृत्व करने वाले, इनके आंदोलन का नेतृत्व करने वाले ही उन्हीं के साथ जाके मिल गए जिनके खिलाफ ये लंबा संघर्ष चला था। चुनावी अभी तो सरगर्मियां बढ़ ही रही हैं, शुरू ही हो रही हैं। जुड़े रहे CCA के साथ, यूपी से चुनावी खबरें आप तक आती रहेंगी। बहुत बहुत शुक्रिया।
इनका बिजारू का भी ले लग रहा जी कुछ ये बिजारू खेत में बिजारू का।